हेलो एवरिवान वेलकम तो संस फेट फूड आज की हमारे डिश है मसाला मटर पुलाओ विद बूंदी राइता बहुत बहुत अमेजिंग लगता है मैंने इसे विदाउट ओनियन विदाउट गार्लिक के बनाया है तो आए देखते हैं से कैसे बनाते हैं सबसे पहले मैंने है बड़ा बरतन उसके कोड़िंग मैंने कोई भी बावल मीजरमेंट में ले लिया है और यह राइस लिया है मैंने पासमती राइस है मेरे पास यह दो बावल मैंने इसको लिया है और अब मैं इसे अच्छे से वाश कर लूँगी इस तरह से मैंने इसे वाश कर लिया है अच्छे से रब करके और अब मेरे पास है ये वन बाउल मतर एक बाउल मने मतर लिया है सफल मतर है ये जो फ्रोजन मतर होती है और इसको मैं अच्छे से वाश कर लिया है इसको भी और अब मैंने रखा है कुकर गरम होने के लिए कुकर कि आप चाहे तो ऑईल भी यूज़ कर सकते हैं वजेटेबल ऑई जो भी आप यूज़ करते हैं घी को गरम होने देंगे हम अच्छे से अच्छे से गरम हो गया है अब इसमें हम डालेंगे आदा चम्मत जीरा दो साबुत लाल मिर्च दो तेज पता में डाल रही हूं और थोड़े से काजु में इसमें अड़ कर रहे हूं आप चाहे तो अद्रक और हरी मिर्च बगरा भी इसमें अड़ कर सकते हैं मैं थोड़ा अवाइड कर रही हूं उसको और अब मैं इसमें अड़ कर रही हूं मतर सभी को इसमें डाल देंगे और चलाएंगे इसे इस तरह से अब इसमें डालनेंगे आदा चमच जीरा पाउडर, आदा चमच गरम मसाला, एक चमच धनिया पाउडर, और आदा चमच में नमक यूज़ कर रहे हैं, आप अपने टेस्ट के कॉडिल डाल सकते हैं, मिक्स करेंगे इसे अच्छे से, अब मैं इसमें डाल डियू हूं आधा चमश लाल मिश पाउडर मिक्स करेंगे इसे और मसाले को अच्छे से 2-3 मिनट के लिए हम पकने देंगे मसाला अच्छे से पक गया है अब इसमें डालेंगे हम राइस अब इसमें मैं डाल दूंगी मिने आटा चाफल को निकाल कर अच्छे से और यह से MIX करेंगे इस बहुत बहुत भाँत ऊपनाना बहुत बहुत यह अब इछाफ मे लगता है कर्द के साथ खाना बहुत अमीजिंग लगता है कि आप लिभा डालें है इसाइध से लिफसे डालें गूंदयाँ में तीन बाउल में पारि हूं और को हम और आगे कमें सिर्फ एक सीटी आने तक हम दैंगे ए कि ऐने के बाद इसको बंद कर देंगे बित्वास की कि नाएंगे साथ के लिए रायता मैंने डही लिया है और एको थो और नाल देंगे दही में और अच्छे से मिक्स करें झाल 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 झाल